हेलो बच्चों, कैसे हो? आज हम Sumitranandan Pant द्वारा रचित कविता Ve Aankhein करेंगे। ठीक है, उम्मीद करती हूँ कि पीछे जो भी कविताएँ कराई गई थी तुम्हें समझ में आ गई होंगी। जो भी मैंने तुम्हें भेजी थी उनके सरलार्थ प्रश्न उत्तर भी अच्छे से समझ में आ गए होंगे और सब बच्चों ने अपना होमवर्क पूरा कर लिया होगा। कुछ बच्चों ने अपनी कॉपी अभी तक भी चेक नहीं कराई है। अब तुम्हारा रिजल्ट भी आ चुका है बेटा, तुम निश्चिंत हो चुके हो। जो बच्चे पास हो चुके हैं, ग्यारहवीं कक्षा में आ चुके हैं, उनका बहुत बहुत वेलकम है और अपना कार्य समय पर करते रहो। ठीक है, कोई भी बच्चा ये नहीं है कि अब भी काम पीछे छोड़ता रहेंगे, तो तुम्हारा काम बहुत ज़्यादा हो चुका है और जो का, बच्चा काम नहीं करेगा और पीछे पीछे छोड़ता चला जाएगा तो उसका काम इतना इकट्ठा हो जाएगा कि वो चाह कर भी फिर उसको पूरा नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो हर रोज का कार्य बेटा हर रोज करना है। आज हम करेंगे Sumitranandan Pant द्वारा रचित कविता Ve Aankhein। सबसे पहले तो हम इसकी जीवनी में, जो Sumitranandan Pant की जीवनी है, इसमें से ऑप्शन वाले प्रश्न उत्तर छाटेंगे। कैसे छाटोगे आप सब प्रश्न उत्तर ऑप्शन वाले? जैसे ये है कि Sumitranandan Pant, जैसे ये प्रश्न भी आ सकता है कि Ve Aankhein कविता के लेखक कौन है, तो तुम लिखोगे Sumitranandan Pant. Sumitranandan Pant का मूल नाम क्या है या वास्तविक नाम क्या है, तो बोलोगे गोसाई दत्त। जन्म कब हुआ? 1900 में, कौसानी जिला अल्मोड़ा उत्तरांचल में। प्रमुख रचनाएं, ये रचनाओं के नाम दे रखे हैं, जैसे वीणा, ग्रंथि, पल्लव, गुंजन, युगवाणी, ग्राम्या, चिदम्बरा, उत्तरा, स्वर्ण किरण, कला और बूढ़ा, चांद, लोकायतन। ठीक है, तो इस प्रकार से ये इनमें से कोई भी रचना का नाम आ सकता है कि ये किसके द्वारा रचित है। ठीक है, तो तुम बता सकते हो Sumitranandan Pant द्वारा रचित है। ऐसे ऑप्शन वाले प्रश्न उत्तर छांट के तुमने लिखने हैं। इनको कौन कौन से सम्मान मिले, तो तुम लिख सकते हो भारतीय ज्ञानपीठ, ठीक है, साहित्य अकादमी, ऑप्शन वाले जैसे भी तुम्हें अब तक करते आए हो, ऐसे छांट छांट कर करने हैं। ठीक है, और Sumitranandan Pant किस कौन से कवि हैं? छायावाद के कवि हैं। ठीक, प्रकृति के प्रति इनका बहुत अधिक लगाव है। ठीक है, ये पूरा पढ़ के इसमें से तुमने क्या करना है, ऑप्शन वाले प्रश्न उत्तर बहुत अच्छे से कम से कम 20 प्रश्न उत्तर लेखक की जीवनी में से छांटने हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम कविता के ऊपर, Ve Aankhein कविता, कविता के सरलार्थ करेंगे अब हम। जो ये Ve Aankhein कविता है, यह कविता किसकी है? Sumitranandan Pant द्वारा रचित है और इसमें कवि ने एक किसान की दयनीय दशा का वर्णन बड़ा ही मार्मिक तरीके से किया है। ठीक है, कि किसान किस प्रकार से इतनी मेहनत करता है, लेकिन महाजन या साहूकार से जब किसी कारणवश उसे ऋण लेना पड़ जाता है, ब्याज के ऊपर पैसे लेने पड़ जाते हैं, तो वो ब्याज को चुकाते चुकाते, अपने ऋण को चुकाते चुकाते उसे किस किस कठिनाई का सामना करना पड़ता है और कि, कैसी जीवन शैली पर पहुंच जाता है, इसका यहाँ पर बड़ा ही मार्मिक चित्रण किया है।
तो आओ अब हम करते हैं Ve Aankhein कविता के सरलार्थ। अंधकार की गुहा सरीखी उन आँखों से डरता है मन, भरा दूर तक उनमें दारुण दैन्य दुख का नीरव रोदन। सबसे पहले क्या आएगी इसमें? प्रसंग आएगा कि प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक Aroh-Bhag 1 में Sumitranandan Pant द्वारा रचित कविता <clears throat> Ve Aankhein से लिया गया है। ठीक है, ये तो हो गया प्रसंग। फिर इसमें बताओगे कि इन पंक्तियों के माध्यम से लेखक ने, कवि ने, इन पंक्तियों के माध्यम से कवि ने यहाँ पर किसान की बहुत ही दयनीय अवस्था का वर्णन किया है। ठीक है, फिर व्याख्या करोगे तो व्याख्या लिख के फिर क्या लिखोगे? अंधकार की गुहा सरीखी उन आँखों से डरता है मन। अंधकार का मतलब अंधेरा, गुहा का मतलब होता है गुफा, सरीखी का मतलब समान। उन आँखों से डरता है मन, यानी कवि का मन उन आँखों में झांकने से डरता है। कौन सी आँखों में? जो अंधकार की गुफा में जितना अंधेरा होता है उसी के समान जो किसान की आँखों में अंधेरा है, पीड़ा है, दुख है, तो उन आँखों के अंदर जब कवि झांकता है, उन आँखों में जब कवि देखता है, तो कवि को उन आँखों में देखते हुए क्या लगता है? डर लगता है। क्यों? क्यों डर लगता है? अब इसके बारे में आगे बताया गया है। भरा दूर तक उनमें दारुण, क्योंकि उन आँखों में दूर दूर तक क्या भरा हुआ है? दारुण, दया, दीनता, पीड़ा भरी हुई है। दैन्य दुख का नीरव रोदन, दैन्य होता है, दैन्य भी दीनता ही, गरीबी ही होती है। ठीक है, दुख का मतलब पीड़ा, नीरव का मतलब बिना कोई शब्द के, रोदन मतलब रोना, दुख, यानी उन आँखों में दूर दूर तक चुपचाप और कुछ भी नहीं, दुख और पीड़ा भरी हुई है। इसलिए उन आँखों को देखने में भी डर लगता है, क्योंकि उन आँखों में दूर दूर तक अंधेरा, जैसे गुफा के अंदर देखने से सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा लगता है, इसी प्रकार से उस आँखों में जब किसान की आँखों में कवि झांकता है तो दूर दूर तक उसे पीड़ा, दुख यही दिखाई देता है। इसलिए उसे गुफा के समान, गुफा में फैले हुए अंधकार के समान बताया है। तो यहाँ पर सरीखी में कौन सा अलंकार है बताओ? सरीखी में उपमा अलंकार का प्रयोग किया गया है। मैंने तुम्हें सबसे पहले अलंकार इसीलिए कराए थे बेटा ताकि तुम्हें अलंकार अच्छे से समझ में आ सके। ठीक है, और तुम्हारे अब इलेवेंथ क्लास में अलंकार नहीं है, लेकिन दसवीं क्लास में सब बच्चों ने अलंकार किए हैं, इसलिए अलंकारों का ध्यान साथ के साथ रखो। सम, समान, जैसा, जैसी शब्द का प्रयोग जहाँ पर आ जाता है, यहाँ पर सरीखी भी समान के लिए है, वहाँ पर उपमा अलंकार होता है। तो यहाँ पर किस अलंकार का प्रयोग किया गया है? उपमा अलंकार का प्रयोग किया गया है। और किसान की आँखें किसके समान बताई हैं, इसलिए उपमा अलंकार है। किसान की आँखें गुफा के अंदर जो अंधेरा होता है उसके समान बताई है। क्यों बताई है ऐसे? क्योंकि उसके आँखों में हमेशा दीनता और पीड़ा चुपचाप भरी रहती है।
अब आगे, अगला पैरा। वह स्वाधीन किसान रहा, अभिमान भरा आँखों में इसका। कवि क्या बता रहा है कि कभी ये जो किसान है जिसकी आँखों में इतनी पीड़ा है, गुफा के समान अंधेरा ही दिखाई देता है, ये किसान भी कभी स्वाधीन था, यानी आज़ाद था। अभिमान भरा आँखों में इसका, और उस समय इसकी आँखों में क्या भरा हुआ था? ये दीनता और दुख नहीं भरा हुआ था, बल्कि उसकी आँखों में गर्व, अभिमान, स्वाभिमान भरा हुआ था। छोड़ उसे मझधार आज संसार कगार सदृश बह खिसका। और आज उसी किसान को यह संसार मझधार होता है बीच समुंदर में, यानी संसार रूपी समुंदर, यानी जीवन में जितने भी दुख पहाड़, अनेक परिस्थितियाँ ऐसी आती हैं कि जब मुसीबत होती है तो उस समय उसे क्या बोला गया है यहाँ पर मझधार, यानी मझधार का मतलब होता है किसी को पार न लगाकर बीच में ही सागर के बीच में ही छोड़ देना, सागर के किनारे तक न पहुंचाकर उसे बीच में ही छोड़ देना, यानी ये जीवन भी क्या है, एक सागर के समान है। और और वो जब किसान के ऊपर मुसीबतें आती हैं, कठिनाइयाँ आती हैं, तो कोई भी व्यक्ति, किसी भी व्यक्ति ने उसे किनारे तक नहीं पहुंचाया, यानी उसकी जो हालात ऐसे थे, उसकी परिस्थितियाँ प्रतिकूल थी उस समय, जब उसे कठिनाइयों का सामना करना पड़ा तो उस कठिनाइयों से पार लगाकर किसी ने भी उसे किनारे तक नहीं पहुंचाया, बल्कि इस संसार ने क्या किया, संसार कगार सदृश बह खिसका। संसार, ये संसार के लोग उसे बीच मझधार में ही छोड़कर इधर उधर खिसक गए। यानी जब कभी मुसीबत आती है हमारे ऊपर तो ये संसार क्या है, हमें उस मुसीबत में ही छोड़कर एक साइड, एक तरफ हो जाता है। तो उसी प्रकार से इस किसान के साथ भी जब कठिनाई का समय आया, मुश्किल का समय आया, तो इस संसार ने उसे भी बीच मझधार में छोड़ दिया और दूर जाकर चुपचाप देखते रहे। ठीक है, लहराते हुए खेत दीर्घों में हुआ बेदखल वह अब उन जिनसे। अब तीसरे पैरे पे आ जाते हैं। ये देखो, ये तीसरा पैरा है, लहराते हुए खेत दीर्घों में। कवि क्या बता रहे हैं कि, कि किसान की आँखों में क्या है, दृग होते हैं आँखें, दृगों मतलब आँखों में, ठीक है। किसान की आँखों में आज भी वो खेत लहलहाते हैं जो कभी किसान के अपने होते थे। हुआ बेदखल वह अब जिनसे, बेदखल का मतलब होता है उस किसी चीज जो उसकी चीज हो और उससे वो निकाल दिया जाए, उससे वो चीजें छीन ली जाए या उसे न दी जाए। तो आज साहूकार ने अपने पैसे वापस लेने के लिए उसे उन अपने ही खेतों से, जो खेत उसके सब कुछ अपने थे, उससे वो उस खेत छीन लिए और उनसे उसे बेदखल कर दिया। हंसती थी जिस उसके जीवन की हरियाली जिसके तरण तरण से, यानी जिसके जीवन का आधार ही क्या थे, खेत थे, वो हरियाली थी, वो फसल थी जो तिनके तिनके में विराजमान होती थी हरियाली। उन हरे भरे खेतों को ही जो उसके जीवन का आधार थे, वो खेत ही साहूकार ने उससे छीन लिए। ठीक है? तृण तृण में कौन सा अलंकार है बताओ? तृण तृण में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का सुंदर प्रयोग किया गया है। ठीक है? अब आगे है, आँखों ही में घूमा करता वह उसकी आँखों का तारा। आँखों का तारा यहाँ पर मुहावरे का प्रयोग किया गया है। जब तुम नीचे विशेष लिखोगे, अगर ये वाला पहरा यहाँ से लेके यहाँ तक आ जाता है तो तुम अगर ये आ गया तो तुम क्या लिखोगे? आँखों का तारा सुंदर, आँखों का तारा मुहावरे का सुंदर प्रयोग किया गया है। ठीक है? तो क्या है? आँखों ही में घूमा करता वह उसकी आँखों का तारा। कवि क्या बताते हैं कि आँखों का तारा यहाँ पर किसके लिए इस्तेमाल किया गया है? आँखों का तारा होता है अत्यंत प्यारा, और यहाँ पर अत्यंत प्यारा उसके बेटे के लिए प्रयोग किया गया है। तो कवि क्या कह रहे हैं कि वो उसका जो बेटा था वो आँखों का तारा था, वो उसकी आँखों में हमेशा रहता था, उसे इतना अधिक प्रिय था। वो उसके साथ क्या हुआ? कारकुनों की लाठी से जो गया जवानी ही में मारा। कारकुन होते हैं मतलब जो साहूकार थे, जिसने उसके खेत छीन लिए थे, उसके उसके पाले हुए बदमाश टाइप में, गुंडे टाइप में जो आदमी थे, उन्होंने उसे लाठियों से मार मार कर जवानी में ही उसे मृत्यु को प्राप्त, मृत्यु उसे दे दी, यानी उसे मार दिया। ठीक है? जो यानी क्या बताना चाहा है इन चार पंक्तियों के माध्यम से लेखक ने, कवि ने यहाँ पर बताना चाहा है कि जो उसकी आँखों का तारा उसका पुत्र था, वो जवानी में ही साहूकार के लोगों ने लाठियों से पीट पीट कर उसे मार दिया। वो उसकी आँखों का तारा, वो उसकी आँखों में हमेशा घुमा करता था। बिका दिया घर द्वार, महाजन ने न ब्याज की कोड़ी छोड़ी। इतना ही नहीं, कवि क्या बता रहे हैं कि महाजन ने सिर्फ़ उसके खेत ही नहीं छीने, उसके बेटे को ही नहीं मरवा दिया, बल्कि अब भी महाजन द्वारा किए जाने वाले अत्याचार खत्म नहीं हुए थे। और उन्हीं अत्याचारों का आगे वर्णन करते हुए कवि यहाँ पर क्या बता रहे हैं, कवि यहाँ पर बता रहे हैं, बिका दिया घर द्वार, यानी इतने थोड़े पैसे लेने के बाद भी इतने ज़्यादा ब्याज पे ब्याज साहूकार उनके ऊपर किसानों पर लगाते रहते थे कि उस ब्याज को चुकाने में ही उसे अपने खेतों से भी हाथ धोना पड़ा, अपना बेटा भी जवानी में ही खोना पड़ा और बिका दिया घर द्वार। महाजन ने न ब्याज की कोड़ी छोड़ी, यानी जो किसान ने महाजन से, साहूकार से जो पैसे उधार लिए थे, उसकी एक फूटी कौड़ी भी नहीं छोड़ी और उसे पाने के लिए उसने जो किसान का खेत घर था, खेतों के साथ साथ जो घर था वो भी छीन लिया, बेच दिया अपने पैसे लेने के लिए।
रह रह आँखों में चुभती वह कुर्क हुई बरगों की जोड़ी। रह रह में कौन सा अलंकार है? पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार यहाँ पर फिर से आ गया है। आँखों में चुभती वह कुर्क हुई बरगों की जोड़ी, यानी रह रह, यानी बार बार वो उसकी आँखों में चुभती रहती थी। चुभ, आँखों में चुभना मतलब जो अच्छा नहीं लगना, यानी अब किस, किसान को क्या अच्छा नहीं लगता था? जो उसकी कुर्क का मतलब है ले लेना, छीन लेना, यहाँ पर प्रयोग किया गया है। बरगों का मतलब है बैलों की जोड़ी, यानी महाजन ने या साहूकार ने जो किसान की बैलों की जोड़ी थी जिससे वो अपनी खेती करता था, वो भी उससे छीन ली। ठीक है, यानी अपने पैसे वसूलने के लिए उसने किसान से उसके खेत भी छीन लिए, उससे ब्याज इतना चढ़ा दिया कि एक एक कौड़ी लेने के लिए उसका घर बार भी बिकवा दिया। और इतना ही नहीं, जो दो बैलों की जोड़ी थी वो दो, वो जोड़ी भी उसने किसान से छीन ली। आगे है, उजरी उसके सिवा किसे कब पास दुहाने आने देती। कवि ने अगले पहरे में और किसान की दयनीय दशा का वर्णन करते हुए कहा है कि उजरी, उजरी होता है सफेद, और यहाँ पर सफेद किसके लिए प्रयोग किया गया है? गाय के लिए। उजरी उसके सिवा किसे कब पास दुहाने आने देती, यानी जो गाय थी उसके सिवाय उसे पास आने किसी को भी नहीं देती थी। किसके, किस चीज के लिए? दुहाने, यानी दूध निकालने के लिए किसी को भी पास आने नहीं देती थी। ठीक है, यहाँ पर पीछे प्रश्नवाचक चिन्ह लगा रखा है, तो प्रश्नवाचक चिन्ह है तो यहाँ पे कौन सा अलंकार हो गया? प्रश्न अलंकार हो गया है। ठीक है, तो क्या बताया है? अह आँखों में नाचा करती उजड़ गई जो सुख की खेती, यानी उसकी आँखों में कभी क्या नाचती थी? जो सुख की खेती थी, खुशियों के दिन थे वो नाचा करती थी, और अब वो खुशियों के दिन क्या है? उजड़ गए हैं, खत्म हो गए हैं। आगे है, इतना ही नहीं, आगे और भी दे रखा है, बिना दवा दर्पण के घरनी स्वर्ग चली आँखें भर आती। कवि क्या बताना चाहते हैं कि बिना दवा और दारू के, यानी बिना दवाई के घरनी, घरवाली क्या करती? स्वर्ग चली, यानी मर गई, आँखें भर आती, और जब उसकी याद आती तो कवि की आँखें भर आती। देख रेख के बिना दूध मुही बिटिया दो दिन बाद गई मर। क्या बताते हैं कवि कि देख रेख के बिना, यानी जब उसकी पत्नी का स्वर्गवास हो गया बिना दवा दारू के, यानी बिना दवाई के। यहाँ पर दवा दारू किसके लिए प्रयोग की गई है? दवा दर्पण। दवा दर्पण का मतलब है यहाँ पर दवाई के बिना। उसकी जो पत्नी बीमार थी वो क्या हुआ कि स्वर्ग चली गई, यानी मर गई, क्योंकि उसके समय पर उसका इलाज नहीं करवा पाया, क्योंकि उसके पास पैसे नहीं थे। आँखें भर आती और ये सब याद करके उसकी आँखों में आँसू आ जाते हैं। देख रेख के बिना दूध मुही बिटिया दो दिन बाद गई मर। अब उसकी पत्नी की मृत्यु हो चुकी थी, देख रेख में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है, ठीक है? यानी बिना देखभाल के दूध मुही मतलब जो दूध पीने वाली बच्ची थी, वो बहुत छोटी बच्ची थी। दूध पीने वाली बच्ची का मतलब क्या है? बहुत ही छोटी बच्ची थी, वो भी अपनी माँ के दो दिन के बाद ही मर गई, क्योंकि उसे, उसके पास, किसान के पास पैसे नहीं थे उसके दूध के लिए और उसकी माँ मर चुकी थी, तो वो उसे दूध कहाँ से पिलाता, इसलिए वो छोटी बच्ची भी उसकी माँ की मृत्यु के दो दिन बाद ही मर गई। अगला है ये, घर में विधवा रही पतोहू, लक्ष्मी थी यद्यपि पतिघातिन। यानी घर में विधवा रही पतोहू, जो उसके बेटा जो था, जो जवानी में ही मर गया था, उसकी जो विधवा बहू बची थी वो क्या थी? लक्ष्मी थी। यानी वैसे तो हम बहू को क्या कहते हैं कि हमारी लक्ष्मी है ये, लेकिन समाज के लोग इतने क्रूर होते हैं कि जैसे ही उसके पति की मृत्यु हो गई, साहूकार ने हालाँकि उसे मारा, लेकिन फिर भी उसे क्या कहने लगे? पति घातिन, यानी अपने पति को खा गई। पकड़ मंगाया कोतवाल ने, डूब कुएँ में मरी एक दिन। तो क्या हुआ कि एक दिन जबरदस्ती, कोतवाल है यहाँ पर किसके लिए? पुलिस वाले के लिए, यानी पुलिस वाले ने उसे जबरदस्ती अपने पास बुला लिया और वो इस कलंक को सहन नहीं कर सकी और एक दिन कुएँ में डूबकर उसने अपनी जान दे दी। खैर पैर की जूती जोरू, न सही एक दूसरी आती। तो कवि ने यहाँ पर क्या बताया है कि किसान क्या सोचता है कि कोई बात नहीं, जोरू किसके लिए है यहाँ पर? पत्नी के लिए। कि पत्नी तो क्या है, पैर की जूती के समान है, कि जिस प्रकार से हमारी पैर की जूती खराब हो जाती है तो हम दूसरी बदल लेते हैं, तो ठीक उसी प्रकार अगर पत्नी की मृत्यु हो गई तो कोई बात नहीं, दूसरी ले आऊँगा, ये सोचता है किसान, ठीक है। पर क्या हुआ, पर जवान लड़के की सुध कर, लेकिन जवान बेटे का जब ध्यान वो करता है तो क्या होता है, सांप लौटते फटती छाती। सांप लौटते और फटती छाती दोनों ही मुहावरों का यहाँ पर बड़ा ही सुंदर प्रयोग किया गया है। लेकिन कवि क्या कहते हैं, लेकिन उसे जैसे ही अपने जवान बेटे की सुध आती है, यानी सुध का मतलब क्या है, ध्यान आता है, तो उसके कलेजे पर सांप लौटते हैं। कहने का मतलब क्या है, अत्यंत दुख होता है, अत्यंत पीड़ा होती है और उस दुख और पीड़ा में उसकी छाती फटती है, यानी उसे बहुत ज्यादा दर्द होता है। पिछले सुख की स्मृति आँखों में क्षण भर एक चमक है लाती। किसान जब अपने पिछले सुख भरे दिनों की याद करता है तो एक पल भर के लिए उसकी आँखों में क्या होता है, एक चमक आती है, एक खुशी आ जाती है। तुरंत शून्य में गिड़ गढ़ वह चितवन तीखी नोक सदृश बन जाती। लेकिन जैसे ही किसान अपने वास्तविक जीवन में वापस आता है तो तुरंत का मतलब उसी क्षण, उसी पल तो उसका मन, चितवन का मतलब है मन, तीखी नोक सदृश बन जाती, उसके मन में एक तीखा सा दुख, पीड़ा पहुँचती और वो सारी की सारी तस्वीरें जो उसके जीवन में घटनाएँ घटी थी कि किस प्रकार से उस किसान के खेत नीलाम हो गए थे, बैल की जोड़ी ले ली थी, घर बार बिक गया था, बेटा मर चुका था, पत्नी मर चुकी थी और उसकी दूध मुही बेटी भी मर चुकी थी, तो वो सारे दुख उसकी आँखों में एकदम से आ जाते और उसके मन में एक पीड़ा, एक तीखा दुख, एक नोक की तरह चुभते और वो उसे क्या करते, शून्य में, यानी जब मनुष्य कोई सोच ही नहीं पाता है, एकदम से ऐसे उसमें चला जाता है कि वो न तो दुखी हो पाता है और न ही खुश हो पाता है और अपने दुख में ही जीना सीख लेता है। तो कवि के साथ भी ऐसा ही होता था कि पल भर की खुशियाँ जब वो पिछली बातों को याद करता था तो उसकी आँखों में चमक आ जाती थी, लेकिन उसी पल वो वास्तविकता से जैसे ही रूबरू होता था, वास्तविकता को जैसे ही वो उसका सामना करता था, तो वो सारी खुशियाँ भी उसके मन में एक पीड़ा, एक शूल की तरह चुभती थी। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा आज पूरी कविता का सरलार्थ। तो अब हम करेंगे इसका विशेष। तो विशेष में सबसे पहले भाव, भाव में बताएँगे कि इस कविता में कवि जो सु, सु, Sumitranandan Pant हैं, उन्होंने क्या किस प्रकार से किसान की दयनीय अवस्था का बड़ा ही मार्मिक चित्रण किया है। ठीक है, उसके बाद बताएँगे भाषा सहज व सरल है, तत्सम तद्भव शब्दों का प्रयोग किया गया है, अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार और प्रसाद गुण और लयात्मकता और गेयात्मकता और चित्रात्मक शैली, चित्रात्मक शैली का बड़ा ही सुंदर यहाँ पर प्रयोग किया गया है। ठीक है, अगली कक्षा में हम इसके प्रश्न उत्तर करेंगे। आज की कक्षा हमारी यहाँ पर समाप्त होती है। तो सब बच्चे अपनी कॉपी में जो ये मैंने सरलार्थ कराए हैं आज, ये सारे सरलार्थ अपनी कॉपी में लिखेंगे और मुझे व्हाट्सएप करके सारे भेजेंगे। ठीक है, और ऑप्शन वाले जो कवि की जीवनी में से जो ऑप्शन वाले प्रश्न उत्तर थे वो भी अपनी कॉपी में सारे लिख के और मेरे को व्हाट्सएप पे चेक कराएँगे। ठीक है, तो आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है। धन्यवाद।